नमस्कार, मैं गुपतेश्वार पांडे, डीजीपी बिहार, आप बिहार के बारहो करूर लोगों को, आम जन्ता को, नौजवानों को, सब लोगों को प्रणाम करता हूं और नरोद करता हूं कि अब कुद्सों का सीजन प्रारम हो गया है, मुहर्रम है, मुहर्रम के बाद छट, दिवाली, दसहरा और फिर बाद में हो लिए रामनों में, ये तिवहार लगाता है अब चलेंगा अप्रील तक बिहार जैसा मैं पहले भी कहता आया हूं सामपरदाईक सदभाव की धर्ती है, बीरों, बल्दानियों, सहीदों, त्यागियों, करांतिकारियों की धर्ती है पीरों, मौलबियों, संतों, रिशियों, मनीशियों की धर्ती है बिहार की धर्ती से सांती का संदेश दुनिया के कोने कोने में गया है उद्ध की धर्ती है, महाबीर की धर्ती है सांती की धर्ती है, अहिसा की धर्ती है ऐसा देखा जाता है कि जब भी कोई त्योहार आता है चाय वईद हो या मुहर्रम हो रामनौमी हो या दसहरा हो कुछ असामाजिक तत्व महोल को खराब करने की कोशिश करते हैं कुछ लोग ना समझी में ज़ग जाते हैं गली का जगड़ा, नली का जगड़ा, आपरस का जगड़ा छोटी छोटी बातों पर जो आपसी विवाद होते हैं उनका रूप भी सामपरदाइक हो जाता है यह बहुत दरभाग्य पूरा है हम यह सोचना चाहिए कि समाज में अगर दोसर अमदाइक लोगों के बीच में कटुता रहेगी द्वेश रहेगा और किसी परकार के संघर्स की इस्तिती उत्पन होगी तो सामपरदाइक सोहर्द बिगड़ेगा और इससे फाइदा किसको है किसी को फाइदा नहीं होता सबक का नुकसान होता है और क्यों नुकसान होता है खास करके जुआओं का तो बहुत नुकसान होता है क्योंकि आप जानते हैं एक नीत पुलिस मुख्याले ने बनाई है कि इस तरह के मामले में जो भी पकड़े जाएंगे जिनका नाम आएगा उनका नाम गुंडा पंजी में दर्ज किया गया अब गुंडा पंजी थाने की एक स्थाई पंजी है एक बार गुंडा पंजी में नाम हो गया, केस होगा, मुकदमा होगा, ट्रायल होगा, जेल जाएंगे, सजा मिलेगी ये बात अलग है लेकिन इसके अलावे गुंडा पंजी में नाम एक बात धर्ज हो गया तो भारी संकट है किसी परकार के अस्तसस्त की अनिगप्ती नहीं मिल सकती लाइसेंस नहीं मिल सकता आपका चरीतर सत्यापन सर्टिफिकेट नहीं मिल सकता सरकारी नोक्री तो मिल ही नहीं सकती चपरासी की भी चौकिदार की भी आप मेधावी हैं आपका भौश से आप डॉक्टर हो सकते हैं, इंजीनियर हो सकते हैं, आप I.S. हो सकते हैं, आप कुछ भी हो सकते हैं, लेकिन सारी मेधा बेकार हो जाएगी, क्योंकि आपको शरीतर सत्यापन सर्टिफिकेट जो है, वो नहीं मिलेगा, तो जब नौकरी में जॉइन करता है आदिमी, तो करेक् मिलने में दिक्कत होगी, जूटे केस में अगर आपका नाम भी आएगा, तो निस्पक्षान संधान करना मुश्किल होगा, और इसके आलावे, आपका अपराधिक इतिहास बनेगा, जब जब भी वहां किसी तरह की समस्या होगी, सामपरदाइक सोहार्द बिगड़ेगा, क इसको कहते हैं, सर्विलेंस प्रसेडिक, आपकी प्रावेसी खतम हो जाएगी, आपको ठाने में हाजी देने को कहा जा सकता है, आपकी प्रावेसी खतम हो सकती है, आपके घर कभी भी पुलिस दफतक दे सकती है, मिना किसी वारंट के, निगरानी कारवाई में आप अगर आ बाइक नहीं रहेंगे क्योंकि छोटे केस में छोटे अपराद में भी आपको सजा मिल गई तो किसी तरह का चुनाओ नहीं लड़ सकते तो इस तरह से हमारे नौजवान चुकी इतनी बातें नहीं जानते हैं इसलिए कुछ लोगों के कावे में आ जाते हैं इसलिए तमाम लोगोजवान को बिहार की 12 कροोड़ा हूं से मैं अपील करता हूँ कि बिहार की शान बिहार की गर्मा बिहार की मर्यादा इसी में है कि हर पर प्रत और वैसे भी पूरे सूबे में सामपरदाइक सद्वाओ का महल भना करकर रख थे हैं और पुलिस को निरदेश दिया गया ह कि जहां जो समपरदाइक सद्वाव विगाडने कोशिश करें किसी जाद के हों, किसी मजभ के हों उनके साथ किसी भी कीमत पर कोई भी मरववत न की जाए किसी परकार की पैर भी नहीं सुनी जाए और ऐसे लोगों को बुक किया जाए ऐसे लोग का नाम गुर्णा पंजी में लेकिन अभी मेरा व्यक्तिगत अन्भव ये है या सातवा महिना है छे महिना पहले में डीजीपी बना था उसके बार बाद कई उत्सवाए उसके बाद खूली का तेखार आया रामनौमी का तेखार आया सब्बे बराद गुजरी चु पंदाइक, गंभीर संकट पैदा नहीं हुआ ये मेरे चलते नहीं हुआ और ये क्योल बिहार पूलिस के चलते नहीं हुआ मलकि बिहार की बारख करूर आवाम के सहयोग कारण हुआ वही सहयोग मुझे इस मुहरम में भी चाहिए वही सहयोग मुझे आने वाले दसहरा में भी चाहिए दिवाली में भी चाहिए छट में भी चाहिए ठोली में भी चाहिए रामनोमी में भी चाहिए आईए मैं आपसे प्रांखना करता हूं बिंती करता हूं बिहार सरकार इशु सासन की सरकार है बिहार सरकार हर कीमत पर सामपरदाइक सद्वाव बनाए रखना चाहती है हम सब मिल करके बिहार की गर्मा को बचाए रखने के लिए बिहार की मर्यादा को बचाए रखने के लिए ऐसा प्रेम और सद्वाव का महौल बनाए कि हमारे मुहर्रम सहीत आने वाले सभी तेवाद सांती पुरुन महाल में गुजर जाए मेरा आग समों को प्रणाम मैं गुपते स्वर पांडे डीजी पी बिहाद